नमस्कार दोस्तों, संकल्प Vishwas Hai Badlav Ka आपका स्वागत करता है। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे जैविक खेती। और जैविक खेती में जो सबसे मुश्किल काम होता है जो कीट से फसल को बचाने का, उसमें braconid wasp का क्या रोल है और कैसे वो आपको सारे कीट से जो नुकसानदायक जो कीड़े होते हैं उनसे बचा लेती है। उनको ये जो wasp होती है braconid wasp, वो उसे ख़त्म कैसे कर देती है और braconid wasp कैसी दिखती है और कैसे वो नुकसानदायक कीड़ों को ख़त्म कर देती है। और इसका बहुत ही बड़ा रोल है जैविक खेती में, क्योंकि जैविक खेती का एक जो सबसे बड़ा एम होता है वो ये होता है कि आपको कीटनाशक या पेस्टिसाइड्स नहीं यूज़ करने हैं। तो उसमें आपको नेचुरल रिसोर्सेज यूज़ करने चाहिए और उनमें नेचुरल पेस्टिसाइड आप यूज़ करते हो जैसे नीम, हल्दी, प्याज और लहसुन से, लेकिन उसका भी यूज़ नहीं करना पड़ेगा, इवन नेचुरल पेस्टिसाइड्स भी यूज़ नहीं करने पड़ेंगे अगर आप नेचुरल इंसेक्ट्स को इंट्रोड्यूस कर सकते हो जो आपकी हेल्प करेंगे कीड़ों को ख़त्म करने में। तो braconid wasp जो होती है ये मक्खी जैसे दिखती है और ये cocoon बनाती है, जैसे आप इस इमेज में देख सकते हैं। और मुझे इसके बारे में कैसे पता चला कि जो मेरे मिर्ची के पौधे हैं जो आप यहाँ भी देख रहे हैं, ये अभी ब्रैक, ब्रे, aphid के अटैक के बाद की वीडियो है। aphid के अटैक का मैंने फ़ोटो नहीं ले पाया था। तो जो ये पौधे हैं इन पे एफिड्स का अटैक हो गया था और ये पौधे aphid से भर गए थे और इन पे braconid wasp ने अटैक किया और aphid का जो इन्फेस्टेशन था, जो अटैक था पौधों पे, वो क्लियर हो गया और एफिड्स ख़त्म हो गए। फिर सडनली मैंने देखा कि मिर्ची के पौधों पे ये एक रुई जैसा कुछ लगा हुआ है और मैंने इसके बारे में स्टडी किया। तब मुझे पता चला कि जो एफिड्स हैं उनके ख़त्म होने के पीछे इस wasp का रोल है और ये बहुत ही अमेजिंग बात थी मेरे लिए, क्योंकि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव सॉल्यूशन है आपको कीट से बचाने के लिए। तो आप देख सकते हैं ये cocoon में आपको छोटे-छोटे अंडे दिखाई देंगे। ऐसे cocoon के अंदर जो रुई जैसा दिखता है इसके अंदर कम से कम 50 से 60 अंडे होते हैं और इसमें एक अंडा अगर नर का होता है तो दो अंडे फीमेल के होते हैं। आप देख सकते हैं इस पिक्चर में cocoon की फ़ोटोज़ और मक्खी जो है, जो braconid wasp है, cocoon से बाहर निकलती हुई, ये braconid wasp है जो ब्लैक कलर की आप यहाँ पे देख रहे हैं। इसको मैंने cocoon को पेड़ से हटा दिया था क्योंकि सर्दियों में cocoon हैच नहीं करता, तो उसको मैंने बोतल में डाला। उसकी लार्ज इमेज आप देख सकते हैं और ये जो wasp है उसमें से निकलने के बाद कैसी दिखती है। तो अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो cocoon जब पेड़ पे था तो ऐसा कुछ दिख रहा था। इस वक्त मुझे पता नहीं था कि ये cocoon क्या है, इसका रोल क्या है। ये मैंने बाद में इसके बारे में रिसर्च की, गूगल लेंस से इन्वेस्टिगेट किया, उसको कीवर्ड्स के साथ कंबाइन किया। अब आप वीडियो में आप देख सकते हैं कि cocoon के अंदर बहुत सारे अंडे दिखाई दे रहे हैं छोटे-छोटे।
और ये मिर्ची के पौधे पे लगे हुए हैं और अब मिर्ची के पौधे पर एक भी एक भी aphid नहीं है फ़िलहाल, क्योंकि ये सारे एफिड्स इस wasp ने क्लियर कर दिए थे, ख़त्म कर दिए थे और बाद में इसने अपने अंडे यहाँ पे किसी कीड़े के अंदर दे दिए। तो braconid wasp क्या करती है कि वो जो वॉर्म्स होते हैं या एफिड्स होते हैं, उनके शरीर के अंदर अपने अंडे दे देती है और वो अंडे उसके अंदर से उसको जो नुकसानदायक कीड़ों को खा जाते हैं और फिर उसमें से बाहर निकल जाते हैं और मक्खी बन जाते हैं, लार्वा और प्यूपा बनने के बाद। braconid wasp, कुछ कुछ braconid wasp दूसरे कीड़ों के शरीर के ऊपर भी अंडे देते हैं। उनके जो लार्वे और प्यूपे होते हैं वो उन उन कीड़ों के शरीर में दांत गड़ा के उनका जो ब्लड होता है, जो उनका बॉडी फ्लूइड होता है, वो चूस लेते हैं और उस, उनको मार देते हैं। तो आप यहाँ पे एक braconid wasp के cocoon को मिर्ची के पौधे पे देख सकते हैं। अब ये पौधा बिल्कुल कीट रहित है, मैंने इस पर कोई पेस्टिसाइड या जैविक पेस्टिसाइड भी यूज़ नहीं किया और बड़े आराम से जो कीड़ों का अटैक है वो इस फ़ायदेमंद कीड़े ने ख़त्म कर दिया। तो अगर हम कुदरती नियमों का यूज़ करें और braconid wasp या lady bug जैसे फ़ायदेमंद कीड़ों को अपने गार्डन में अट्रैक्ट करें तो हम बहुत आराम से जैविक खेती कर सकते हैं। बस हमें कुदरत के पूरे नियम और नेचुरल एनिमीज़ जो होते हैं, जो पेस्ट के जो कुदरती दुश्मन हैं नुकसानदायक कीड़ों के, उनके बारे में हमें पता होना चाहिए ताकि हम उन्हें हानि ना पहुंचाएं। तो आप देख सकते हैं ये एकदम रुई जैसा दिखता है और इसको आराम से आप पेड़ से हटा सकते हैं। सर्दियों में cocoon कभी हैच नहीं करते, जैसा मैंने आपको पहले बताया था, क्योंकि वो हाइबरनेट कर रहे होते हैं। तो आप cocoon को आराम से धीरे से रिमूव कर सकते हैं। आप अभी देखेंगे कि कैसे मैंने उसको आराम से रिमूव कर दिया और उसके बाद इसको एक बिसलरी की बोतल में छेद करने के बाद अंदर डाल दिया और आप देख सकते हैं कैसे जो wasp है वो cocoon में से हैच कर रही है इस वीडियो के अंदर। wasp जब cocoon में से निकलती है तो उसको बहुत ही ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा एक्सरसाइज करनी पड़ती है और ये काफ़ी एनर्जी खर्च कर देती है इस प्रोसेस में। इसलिए जैसे ही wasp cocoon से बाहर निकलती है वो भूखी होती है और ऐसे में वो एक दूसरों को खाना, अपनी दूस, दूसरे wasp को जो उसके जो cocoon में से हैच कर रही है दूसरे अंडों में से, उनको खाना शुरू कर देती है, जिसे कैनिबलिज्म कहते हैं, यानी अपनी ही स्पीसीज़ के जीव जंतुओं को खाना। सांप सांप को खाने लग जाए उसे कैनिबलिज्म कहते हैं। तो वैसे ही ये दूसरी braconid wasp को खाने लग जाती हैं जो cocoon में से हैच कर रही हैं। ये ना हो इसके लिए आपको क्या करना है कि इस जहाँ आप cocoon हैच कर रहे हैं, जैसे आप इस बोतल में कर रहे हैं या किसी बर्तन में कर रहे हैं जिसमें छेद किया हुआ है ताकि हवा आती जाती रहे, आप उसमें शहद डाल दें। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कि जो wasp है वो cocoon से हैच कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ये wasp हैच कर रही है, यहाँ पे भी ये अभी स्टार्ट हो रही है, यहाँ पे भी हो रही है। तो एक cocoon में से 50 से 60 wasp निकलेंगी आपको बोतल में हल्की सी नमी रखनी है, रूम टेम्परेचर पे रखना है और बाद में उसमें शहद डाल देना है। तो जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ मैं एक लकड़ी पे शहद लगा के आइसक्रीम स्टिक है, उसको मैंने बिसलेरी बोतल में डाल दिया। आप कॉटन में भिगा के शहद भी डाल सकते हैं और शहद को थोड़ा डाइल्यूट भी कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर होता है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि सारी जो wasp हैच कर गई हैं और वो इस शहद को खा रही हैं, क्योंकि मैंने बताया था कि wasp जो होती है बहुत भूखी होती है, बड़े संघर्ष के बाद cocoon में से निकलती है। तो दोस्तों अब हम इसको गार्डन में रिलीज़ करेंगे, क्योंकि गार्डन में एफिड्स दोबारा आए हैं और क्योंकि ये नेक्टर पे भी, जो फ्लावर्स के नेक्टर पे फीड करती हैं और पोलन्स पे फीड करती हैं। और अभी धूप आ गई है, आप देख सकते हो धूप तो आई गई है, तो मौसम भी इनके लिए ठीक है रिलीज़ करने के लिए। तो ये है मेरा मिर्ची का प्लांट ये, और यहाँ पे मैं इसको रिलीज़ करूँगा। तो दोस्तों प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट करें आपको ये कैसा लगा। जैविक खेती में ये बहुत ज़रूरी है और अर्बन गार्डनर्स के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, तो कीट को हैंडल करने के लिए ये तरीका सबसे बढ़िया है, इसलिए इसे शेयर करें और देखने के लिए धन्यवाद।